तो झोपड़ी में तो पानी भर जाता है आपकी में।
पानी भरे बारिश हो जाए बारिश हो जाता है पानी भर जाए।
हम्म। अच्छा।
पन्नी से लत्ता ढक रखा मैंने।
हम्म।
ऐसे बारिश बहुत भारी होती है। बहुत गरीबी आ गई मोमे। कुछ नहीं है मोपे।
जी।
मैं अपने mewat के सभी भाइयों से एक बात कहना चाहता हूँ कि आजकल mewat में ऐसा नहीं है कि mewat में काफ़ी लोग पैसा वाले हैं, काफ़ी गरीब भी हैं और काफ़ी बहुत ज़्यादा गरीब हैं। उनका हल ये नहीं है कि, कि जहर खाओ या कुछ आता मतलब कुछ भी गलत करो, उसका सामना करो, उसका सामना करोगा तभी उसका कोई हल निकलेगा।
mewat के लोगों के बीच में एक गुस्सा है कि गांव के मुखिया है ना, वो चुपचाप बैठे हुए हैं। उनको स्पेशली कहना चाहता हूं कि आप यहां पर आए। जरूरी नहीं कि कोई आपको वोट दे या ना दे, लेकिन आपका हक और आपका फर्ज बनता है कि आप आकर के ऐसे लोगों की मदद करें।
जिस तरह इस भाई ने आत्महत्या करने की कोशिश करी है, गरीबी के हालात में आकर के, कोई भाई इस तरह से नहीं करेगा। तो मेरी सभी से यही रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके आप गरीब लोगों की मदद करें, आगे बढ़ें। बुराइयों में पैसा उठाने से बेहतर किसी के घर को बसाने के लिए पैसा खर्च करें।
ये बात तो सच है कि अगर किसी mewat के गरीब परिवार के ऊपर कोई आफत आ जाए तो mewat के बाकी के जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं उस आफत को हटाने में पूरी जी जान लगा देते हैं। ऐसा जीता जागता उदाहरण देखने को मिला है खेड़ी नानुका गांव में। खेड़ी नानुका वो गांव है जहां पर एक mewat की बुजुर्ग अम्मा जो गरीबी से तंग आकर के जिसके बेटे ने जहर खा लिया था और उसकी हालत नाजुक बन गई थी। जब उसकी वीडियो हम लोगों ने अपने चैनल पे चलाई तो उसके बाद mewat के लोगों ने खूब मदद की। करीब करीब 25 से 30 हजार रुपए की मदद उनके खाते में आई और उसके बाद अभी भी मदद करने का सिलसिला लगातार जारी है। mewat की वो हमदर्द टीम आई है जो कहीं ना कहीं जिन्होंने वीडियो देखी, वीडियो देखने के बाद आर्थिक तौर पर इन लोगों ने इस बुजुर्ग अम्मा की मदद की है, क्योंकि ये लोग इनके घर को देखने आए हैं, उस बेटे से मुलाकात करने के लिए आए हैं जिस अम्मा के बेटे ने जहर खा लिया था गरीबी से तंग आकर के। अक्सर ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है कि लोग महंगाई के चलते या फिर गरीबी के चलते जहर खा लें, लेकिन खेड़ी नानुका गांव की जो अम्मा है उसके बेटे ने जब जहर खाया तो पूरे mewat इलाके के लोगों को दर्द था। हमारे साथ ये सारे कोई परिचय के मोहताज नहीं है। सलमान जो कि जिम ट्रेनर हैं और mewat के उन सभी युवाओं के लिए अपने आप में एक मिसाल है जो कहीं ना कहीं फिटनेस पर ध्यान देते हैं। शकील अहमद भाई हमारे हैं जो कि सीएससी के हेड हैं, यानी कि डिस्ट्रिक्ट हेड है, और वो लगातार बाकी जो सरकारी सुविधाएं आती हैं, कोई योजना आती हैं, तो उनको mewat के लोगों के बीच में उतारते हैं और उसके बाद में उनका फ़ायदा mewat के लोगों को दिलवाते रहते हैं। भाई और भी हमारे साथ हैं, इनका परिचय हम आपको करूँ। क्या नाम है आपका, जल्दी जल्दी बताइए।
जी मेरा नाम सलमान है, गांव सीलखो जी मेरा।
हम्म, जी सलमान सीलखो, ये भी कहीं ना कहीं, अ, जो mewat के युवा हैं उनको मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं कि क्योंकि सेहत है तो आपके पास में सारी दौलत है। आपका नाम?
मेरा नाम उमरदीन है, ग्राम चिलावली।
हम्म, गांव चिलावली है। ये, ये, अ, उमरदीन जो कि गांव चिलावली से ताल्लुक़ रखते हैं और समाज के सभी हिस्सों में जो भी काम है उनमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। इनसे आपका परिचय कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब इनके साथ में ये वारदात हुई तो इन्होंने तुरंत हमें फ़ोन किया और उसके बाद में इस घटना से हमें अवगत कराया, क्योंकि इनकी सूझबूझ के चलते आज इस अम्मा की मदद हो पाई है। क्योंकि अगर ये हमें फ़ोन ना करते तो शायद हम लोग नहीं आते। चलिए सबसे पहले सलमान भाई से बात करते हैं, बाकी क्या कुछ संदेश है आपका। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप लोग हमारी वीडियो देखने के बाद में यहाँ पहुँचे और उसके बाद अम्मा की आपने मदद की है।
अस्सलाम वालेकुम।
जी।
मैं अपने mewat के सभी भाइयों से एक बात कहना चाहता हूँ कि आजकल mewat में ऐसा नहीं है कि mewat में काफ़ी लोग पैसा वाले हैं, काफ़ी गरीब भी हैं और काफ़ी बहुत ज़्यादा गरीब हैं।
हम्म, हम्म,
उनका हल ये नहीं है कि, कि जहर खाओ या कुछ आता मतलब कुछ भी गलत करो, उसका सामना करो, उसका सामना करोगा तभी उसका कोई हल निकलेगा।
हम्म, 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 हम्म,
जो आजकल के नए बच्चे हैं वो किस हर एक काम को छोड़ के एक नया उन्होंने ट्रेंडिंग से बना रखा है कि बर्थडे बनाते हैं, बर्थडे में हज़ारों लाखों रुपए खर्च करते हैं और वो पैसे बर्बाद होते हैं, वेस्ट होते हैं। उन पैसों को आप गरीबों को बांटो और गरीबों को दो, थोड़ी हेल्प करो तो काम आएंगे।
नाच कराते हैं,
जब वो जैसे कि नाच कराते हैं, नाच के कोई मैटर हो जाए, थाना में हो जाए, तहसील में हो जाए, बाइक पकड़ जाए, वहाँ हम लाखों रुपए हज़ारों रुपए एक मिनट में दे आते हैं पुलिस को डर के मारे। और जब कोई गरीब को देने का मन करता है तो हम एक रुपये भी अपनी जेब से नहीं लेते, न देते किसी को। सोचते हैं कि ले लें किसी से, देने का तो काम ही नहीं है। मेरे भाई मैं ये कहना चाहता हूँ, जिस पैसे को आप बर्बाद कर रहे हो उस पैसे को किसी गरीब को दो। जब गरीब की हेल्प करोगे तो अल्लाह आपको और देगा। कोशिश करो कि गरीब की हेल्प आप करते रहो।
चलिए, ये सही बात है कि जब आप लोग बर्थडे मनाते हैं या फिर आप कहीं फंस जाते हैं, किसी यानी कि ट्रैफिक पुलिस वाले ने, होमगार्ड ने आपकी गाड़ी रुकवा ली तो आप हज़ार रुपये दे देंगे तुरंत। लेकिन ऐसी जो वास्तव में मदद लायक जो महिला हैं, जो परिवार है, उनकी मदद आपसे नहीं की जाती। शकील जी, आप लोग क्या कहेंगे, क्योंकि पैसे बहुत हैं लेकिन मदद नहीं करते हैं, उनको आप लोग क्या कहना चाहेंगे, क्या कुछ संदेश है?
जी, जैसे रिजवान भाई अभी सलमान, अ, भाई ने बताया कि हमारे जो नौजवान साथी हैं ये सच है कि बहुत वाहियात पैसा उठाते हैं।
जी।
संडे को छुट्टी है या कोई और छुट्टी है, पढ़ने वाले हैं कॉलेज से, हर हफ्ते में दो से तीन बार फिल्म देखने चले जाते हैं। अगर एक दिन हफ्ते में एक बार फिल्म नहीं देखेंगे और उस फिल्म के पैसे को किसी गरीब के लिए लगा देंगे तो भाई आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। एक गरीब जिस तरह इस भाई ने आत्महत्या करने की कोशिश करी है, गरीबी के हालात में आकर के, कोई भाई इस तरह से नहीं करेगा। तो मेरी सभी से यही रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके आप गरीब लोगों की मदद करें, आगे बढ़ें। बुराइयों में पैसा उठाने से बेहतर किसी के घर को बसाने के लिए पैसा खर्च करो। शुक्रिया रिजवान।
चलिए, बहुत अच्छी बात कही है, क्योंकि आपकी छोटी सी मदद, जरूरी नहीं कि आप दो हज़ार रुपये की मदद करो, ये भी जरूरी नहीं कि आप एक हज़ार रुपये की मदद करो। आपसे सौ रुपये बनते हैं, दो सौ बनते हैं, पाँच सौ रुपये बनते हैं, जितने भी आपसे बन पाता है आप उतनी मदद करिए, क्योंकि थोड़े थोड़े पैसे करके आप इस अम्मा के जो बेटे का इलाज आसानी से करवा सकते हैं और इसके लिए रहने के लिए मकान की व्यवस्था हो सकती है। कहना चाहेंगे कुछ? जी।
अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि मेरे भाई जितने भी अपने गांव में कहीं भी देखो कोई गरीब है ना, जितना भी मेरे भाई सौ, दो सौ, पाँच सौ जितने भी है ना, हेल्प करने की कोशिश करो। आप बेवजह पैसे खर्च कर देते हो, सिगरेट वगैरह, जैसा सलमान भाई ने बोला बिल्कुल सही बोला है, ऐसा आप मतलब बेवजह पैसे खर्च कर देते हो। एक बात बताओ, कोई भी इंसान अमीर या गरीब पैदा नहीं होता, ठीक है, वो दुनिया में आके ही पता चलता है कि मैं अमीर हूँ या गरीब हूँ। तो भाई मेरे हाथ जोड़कर सबसे रिक्वेस्ट है, जितने भी भाई कोई गरीब है कहीं भी मिले को तो उसकी हेल्प करो मेरे भाई।
चलिए, देखिए वास्तव में मदद लायक हैं ये, ये लोग, इनकी मदद करनी चाहिए, गरीबी है बिल्कुल।
करनी चाहिए बिल्कुल। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
आप लोगों ने आके देखा, मकान देखा उनका,
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ज़्यादा ज़रूरतमंद है।
बिल्कुल बिल्कुल मदद करनी चाहिए। और बीमारी का हल ये नहीं है कि मौत होएगी, बिल्कुल मदद करनी चाहिए जी।
चलिए, अब देखना ये है कि बाकी जो mewat के लोग हैं वो इनकी कितनी मदद करने वाले हैं और कितनी मदद की है। अम्मा, अब कैसी कंडीशन है आपके बेटे की?
अब तो कुछ है, फर्क है।
कैसी कुछ फर्क है?
हाँ हाँ लो कुछ थोड़ा ही है, बहुत मिल रही है बेटा, मिल रही है।
हम्म, मदद मिल रही है mewat के लोगों से? आज ये लोग आए हैं, क्या क्या दिया है कुछ पता है?
हाँ, दे दियो भाई, सब कुछ दे दियो बेटा।
हाँ, सब कुछ दे दिया, खाने वाने का।
हाँ, खाने वाले का सब कुछ दे दिया, पैसे भी दिया। हाँ, <clears throat> नुमा पता ना कितना है कितना ना।
हम्म, चलिए कोई बात नहीं है, तो अब तो इलाज करा लेंगे अपने बेटे का।
हाँ, कर लूँगी बेटा, हाँ करा लूँगी इलाज हाँ, सब कुछ।
हम्म, अच्छा, अब घर मकान की जरूरत है रहने के लिए कि घर मकान बन जाए आपका?
और बेटा घर मकान बन रहा मेरो, गरीबी में कहाँ से लाऊं, कहाँ से बनाऊं।
हम्म, हम्म, तो झोपड़ी में तो पानी भर जाता है आपकी में।
पानी भरे, बारिश हो जा, आज बारिश हो जाता, आज ही पानी भर जाए।
हम्म, अच्छा,
पन्नी से लत्ता ढक रखा मैंने, ऐसे बारिश बहुत भारी होती है बेटा, बहुत गरीबी आ गई मुँह में तो कुछ नहीं है मुँह पे मदद।
हम्म, अब राशन वासन की व्यवस्था हो गई है आपकी, नाश्ते की, खाने पीने की, अब कहीं जाने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है ना?
हाँ होगी होगी बेटा, नहीं नहीं ना,
बाकी वो लोग मदद करेंगे जो देख रहे हैं आपको।
अच्छी बात है।
हम्म
हाँ बेटा, मदद मोल बहुत कर दी बेटा, खुश हैं बेटा, मैं खुश हूँ।
अब तो खुश हो ना? हम्म इन लोगों को दुआ करना जो मदद कर रहे हैं।
अल्लाह अल्लाह इनकी मदद होए भाई बेटा, कार कमियर बरकत करे, जोड़िए बनावे, बच्चा ने बनावे इनका ने, मैं बता दूँ बेटा सब कुछ अल्लाह
हम्म हम्म चलिए, ये बेचारी अम्मा है और जब इन लोगों ने सबने मदद की है तो मुझे कितनी खुशी हो रही है तो मैं आपको नहीं बता सकता, क्योंकि हमें पता है कि हमें कितनी खुशी हो रही है और अम्मा को कितनी खुशी हो रही होगी ये आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं।
खुशी हो गई भाई, मैं तो बहुत खुशी हुई हूँ।
हम्म आत्माओं से निकल रही है ना दुआ।
हाँ आत्मा से दुआ निकल रही है मेरी तो अल्लाह बता।
चलिए, आत्माओं से दुआ निकल रही है तो कहीं ना कहीं जो मदद यहाँ पर की जा रही है उस मदद का अज्र, उस मदद की सवाब और उस मदद का फल इन लोगों को जरूर मिलेगा। ऐसे में ज़रूरत यह है कि आप लोग भी आगे आएँ। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो गांव के मुखिया है ना, जो अभी तक फटके नहीं है यहाँ देखने के लिए कि कौन मर रहा है कौन जी रहा है, जब चुनाव का वक्त आएगा तो आप आ जाएंगे यहाँ वोट मांगने के लिए, लेकिन एक बार भी आपसे ये नहीं बना कि मैं गांव में आकर के ये तो देख लूं कि हो क्या रहा है। दूर दूर से गांव के लोग आ रहे हैं, बाहर के लोग आ रहे हैं मदद करने के लिए, और आप हैं कि घर में घुसे बैठे हैं। हालांकि ये मुझे नहीं कहना चाहिए था, आपको खुद देख लेना चाहिए था, क्योंकि तीन चार दिन से लगातार ये खबरें सामने आ रही हैं। पूरे mewat के लोगों के बीच में एक गुस्सा है कि गांव के मुखिया है ना, वो चुपचाप बैठे हुए हैं। उनको स्पेशली कहना चाहता हूं कि आप यहां पर आएं। जरूरी नहीं कि कोई आपको वोट दे या ना दे, लेकिन आपका हक और आपका फर्ज बनता है कि आप आकर के ऐसे लोगों की मदद करें। खैर, आप लोग इस पूरी रिपोर्ट को लेकर आप क्या कुछ सोचते हैं, आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। hathin का मशहूर कैंसर अस्पताल, जहां बिना ऑपरेशन के होता है कैंसर, बच्चेदानी में रसोली, पित्तवे गुर्दे की पथरी, लकवा और नामर्दी का सफल इलाज। अगर आप भी हैं इन घातक बीमारियों से परेशान तो अभी डायल करें पिचानवे अठासी सत्तावन पैंतीस पिछहत्तर डॉक्टर परवेज के पास। Life care college and cancer अस्पताल में बीईएमएस और तमाम तरह के मेडिकल से जुड़े हुए कोर्स कराए जाते हैं।